एपिसोड नंबर 73 की स्टार्टिंग होती है और यान कह रही होती है, मुझे लगता है कि आंटी गाउसिया बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है और वो एक ही नज़र में बता सकती है कि मैं फूजिन चेन की रखेल हूँ। और लकीली मुझे ये पता है कि आपने सिर्फ़ ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि आपको मेरी परवाह थी, लेकिन कोई अजनबी आपकी ये बात सुनकर उसे ऐसा लगेगा जैसे कि आप मेरी बेइज्जती कर रही हो। और वैसे भी एक लड़की की प्रतिष्ठा बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। और वहीं खड़ा फूजिन चेन ये सब बातें सुन गाउसिया की तरफ़ गुस्से से देखते हुए कहता है, मेरी कोई रखेल नहीं है। और अगर आपको मुझसे कोई दिक्कत है तो आप सीधे आकर मुझसे ये कह सकते हैं। ये सब सुन गाउसिया कांपने लगती है और उसे ऐसा कांपता देख जियांग याओ कहता है, मॉम। और फिर जियांग याओ गुस्से से मन में कहने लगता है, उन्होंने कई बार मेरी मॉम पर आरोप लगाए हैं, लेकिन मैं किसी को भी अपनी मॉम पर अत्याचार नहीं करने दूँगा, भले ही वो फू परिवार का यंग मास्टर ही क्यों ना हो। और अब फू जिन चेन मुझे तुम्हें सबक सिखाना ही होगा। फिर वो फू जिन चेन की तरफ़ बॉटल फेंक चिल्लाते हुए कहता है, मास्टर फूजिन चेन, ये सब कहने के बाद आपको प्यास लग गई होंगी तो ये लीजिए पानी। और फिर वो मन में कहता है, मेरी ताकत अधिकांश लोगों से ज़्यादा है, भले ही फूजिन चेन उस बोतल को पकड़ ले, लेकिन उसके तुरंत बाद में उसकी कुर्सी को धक्का दे दूँगा। और वहीं फूजिन चेन खड़े होते हुए उस बोतल को पकड़ लेता है और वहीं जियांग याओ ये सब देख चौंकते हुए मन में कहता है, क्या? और वहीं फूजिन चेन यान से कहता है, यान क्या तुम्हें प्यास लगी है, क्या तुम पानी पीना चाहोगी? तब यान उससे कहती है, तुम्हारा शुक्रिया। और वहीं जियांग याओ ये सब देख बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो रहा होता है और मन में कहता है, वो उस बॉटल को इतनी आसानी से कैसे पकड़ सकता है, वो सच में कितना घटिया इंसान है। मुझे इसकी बिल्कुल उम्मीद नहीं थी, मुझे तो लगा था कि मास्टर फूजिन चेन सिर्फ़ बिज़नेस में ही प्रतिभाशाली है, लेकिन उनका शरीर दूसरों की तुलना में और भी ज़्यादा शक्तिशाली है। और फिर सीन शिफ्ट होकर में कुछ समय बाद का समय दिखाया जाता है, जहाँ सभी लोगों ने डिनर कर लिया होता है और गाउसिया यान से कह रही होती है, यान मैं तुम्हें इतना गलत समझने के लिए माफ़ी चाहती हूँ, मैं सच में कितनी ज़्यादा बेवकूफ़ हूँ। और वैसे यान, क्या तुम्हें लिन यान याद है? मैंने पिछली बार तुम्हारी उसके साथ बात की थी। और फिर वो मन में कहने लगती है, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अब मुझे तुमसे माफ़ी ही क्यों ना मांगनी पड़े। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये सुनिश्चित करना कि मेरी प्लानिंग सुनिश्चित रूप से चलती रहे। और वैसे भी भविष्य में मुझे उससे बदला लेने का मौका ज़रूर मिलेगा। और वहीं यान उसकी ये सब बातें सुन मन में कहने लगती है, आखिरकार उसने उसका ज़िक्र कर ही लिया। गाओ सुया ने मुझे अपनी पिछली ज़िंदगी में लिन यान से मिलवाया था और फिर वो मेरा मंगेतर बन गया। और ये दोनों लोग वही लोग हैं जिन्होंने मुझे मारने और हमारे परिवार को नष्ट करने का साथ में मिलकर प्लान बनाया। और फिर गाउसिया उससे कहती है, लिन यान को तुम में दिलचस्पी है तो क्या तुम उससे मिलना चाहोगी? और फिर यान मन में कहने लगती है, उस व्यक्ति को तो इसके लिए कड़ी सजा मिलनी चाहिए। और गाइस के साथ एपिसोड नंबर 73 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलता है आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।